दक्षिन आफ्रिका और इंग्लेंड के बीच 3 T20 मैचों की सिरीज चल रही है। दोनों देशों के बीच ये सिरीज फिलहाल एक-एक से बनाबर चल रही है। आज इस सिरीज का अंतिम T20 सोफिया गाल्डन कार्डि में खेला जाएगा। इससे पहले साउथ आफ्रिका ने दूसरे T20 मैच में इंग्लेंड को 3 रहनों से हरा दिया। इस मैच में A.B. डिविलियर्स का बना चला और डिविलियर्स ने भारत के सिकसर के युवराज सिंग का बड़ा रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है। दक्षिन आफ्रिका को इंग्लेंड ने पहले T20 में 9 विकेट से हराया था। इंग्लेंड के टांटन में खेले गए दूसरे T20 मैच में आफ्रिका कप्तान डिविलियर्स ने 20 गेल्डों में 4 चौके वक तीन छतकों की मदद से 46 रन बनाई। इस मैच में डिविलियर्स के नाम T20 क्रिकेट में 200 या ज्यादा की स्ट्राइक रेक्ट से 7 बार 30 या उससे अधिक रन बनाने का रिकॉर्ड दर्ज हो गया। डिविलियर्स से पहले ये कारणामा युवराज सिंग ने किया था। युवराज सिंग 6 बार 200 या उससे ज्यादा के स्ट्राइक रेक्ट से 30 प्लस का स्कोह बना चुके हैं। डिविलियर्स की तुफानी पारी की बदौलत दक्षिन आफ्रिका ने 20 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर 174 रन बनाई। जीत के लिए 175 रनों के लक्ष का पीछा करने उत्री इंगलन की टीम 20 ओवर में 6 विकेट के नुकसान पर 171 रन ही बना सकी। इसी तरह की बहतरीन खबरों के लिए हमारे चाइनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए।